हेलो फ्रेंड्स, जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे एक लजीज और हेल्दी डिस्की रेसिपी जी हाँ, आज हम बनाएंगे सोया वेज बिर्यानी मसालों और इंग्रिडियंट्स के साथ हम कोई कॉम्प्रमाइज नहीं करेंगे जैसे चिकन दम बिर्यानी और मटन दम बिर्यानी बनाई जाती है उसी तरह आज हम बनाएंगे टेश्टी और हेल्दी सोया दम बिर्यानी ये बिर्यानी फ्लेवर्स और प्रोटीन से भरपूर है खास तोर पर हमने इस दिसक को हमारे वेच सब्सक्राइबर्स के लिए बनाया है और मैं अपने नोन्वेज सब्सक्राइबर्स से भी कहना चाहूंगी कि चिकन और मटन बिर्यानी तो आपने बहुत खाई होगी एक बार इस वेज बिर्यानी को जरूर ट्राइ कीजेगा आपको बहुत पसंद आएगी आसान फूर रेसिपिस के लिए सबस्क्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें सोया वेज बिर्यानी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम सोया चंक्स लिए है तो सबसे पहले हम इन सोया चंक्स को पानी में भिगो देंगे सोया चंक्स को भिगोने के लिए हमने यहाँ पर तकरीबन 2 लिटर तेज गरम पानी लिया है देखे पानी का यहाँ पर गरम होना जरूरी है तो हमने यहाँ पर जो गरम पानी लिया है उसमें हमने सारे सोया चंक्स को एट कर दिया अब हम इसे 10 मिनिट के लिए भी गो देंगे तब तक हम इसका मेरी नेशन तयार कर लेते हैं मैं इनेशन तयार करने के लिए हमने यहाँ पर एक बड़ा मिक्सिंग बोल लिया है इसमें हम एट कर देंगे दही तो यहाँ पर हमने 200 ग्राम दही ली है अब हम इसमें सुखे मसाले एट कर देंगे तो हमने ली है एक टीस्पून कस्मीरी लालमिच पाउडर दो टीस्पून लालमिच पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून नमक और दो टीस्पून धन्या पाउडर साथ ही में हम इसमें बिर्यानी मसाला एट कर देंगे देखे बिर्यानी मसाला आप किसी भी ब्रांड का एट कर सकते हैं इसकी quantity तकरीबन 2 टेबल स्पून होगी अगर आप बिर्यानी मसाला एड़ ना करना चाहो तो एक टीस्पून गरम मसाला भी एड़ कर सकते हैं और एड़ कर देंगे तीन टेबल स्पून अधरक लहसुन और छोटी हरी मीच का पेस्ट मेरीनेशन के इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर सोया चंक्स को भीगोए हुए 10 मिनिट हो चुकी है हमने इसका सारा गरम पानी छन्नी की मदश से निकाल लिया और नॉर्मन टेंप्रेचर का पानी हमने इसमें एड़ किया है अब यह जो सोया चंक्स से इसका सारा पानी हम इस तरह से हाथों की मदश से निचोड कर निकाल देंगे हाथों की मदश से सारा पानी निचोड कर निकालने के बाद हम इसे मेरीनेशन में एड़ करते रहेंगे सोया चंग्स को मेरिनेशन के साथ हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसे आधे घंटे के लिए मेरिनेट करेंगे अब हम चावल को बोईल करेंगे तो चावल को बोईल करने के लिए हमने तकरीबन 4 लीटर पानी लिया है इसमें हम एट कर देंगे दाल चिनी का एक छोटा टुकड़ा, एक फूल और पांच काली मिज साथ ही में एट करेंगे एक तेज पत्ता और एट कर देंगे नमक क्योंकि हमने चावल को बोईल करके उसका ज्यादा का पानी निकाल देना है तो नमक हम इसमें ज्यादा एट करेंगे तो हमने इसमें धाई टीस्पून जितना नमक एट कर दिया अब हम हाई फ्लेम पर इस पानी को पहले अच्छे से गरम कर लेंगे हाई फ्लेम पर पानी जब अच्छे से गरम हो जाए तब हम इसमें एट कर देंगे सोक किये हुए बास्मती चावल तो यहां पर हमने एक किलो बास्मती चावल लिये हैं इन चावल को हमने दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह दोने के बाद आधे घंटे के लिए भी गो दिया था एक बार इसे चला लेंगे हाई फ्लेम पर एक उबालाने के बाद हम गेस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे 20 मिनिट तक और बोईल करेंगे हाई फ्लेम पर एक उबालाने के बाद गेस की फ्लेम को मीडियम करके 20 मिनिट तक हमने मीडियम फ्लेम पर चावल को अच्छे से बोईल किया यह देखिए यहाँ पर चावल जो है वो 80% तक बोईल हो चुके हैं अब हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और चावल का ज्यादा का पानी च्छने की मदद से निकाल लेंगे अब हम बिर्यानी का मसाला तयार कर लेते हैं क्योंकि हम इसी बर्तन में बिर्यानी को दम करने वाले हैं इसलिए हमने यहाँ पर थोड़ा बड़ी सा इसका बर्तन लिया है मसाला तयार करने के लिए हमने यहाँ पर 200 ml तेल अच्छे से गरम कर लिया इसमें हम कुछ खड़े मसाले एट करेंगे जैसे कि एक दालचीनी, एक फूल, एक जावत्री का फूल, पांच लोंग, पांच काली मीच और दो छोटी इलाईची साधी में हम इसमें एट कर देंगे एक चोथाई टीस्पून जीरा देखे, गेस की फ्लेम को हमने यहाँ पर हाई रखा है, कुछ सेकेंड तक खड़े मसालों को तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें एट कर देंगे टमाटर तो यहाँ पर हमने पांच मीडियम साइस के टमाटर को काट कर इसमें एट कर दिया अब हम टमाटर को तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये सोफ्ट ना हो जाए तो यहाँ पर हमने टमाटर को सोफ्ट होने तक हाई फ्लेम पर तेल में अच्छे से फ्राई कर लिया एक बार इसे चला लेंगे और अब हम इसमें एट करेंगे हमारा तयार किया हुआ मेरीनेशन अब हम इसमें एट कर देंगे फ्राई किये हुए आलू तो यहाँ पर हमने दो मेडियम साइस के आलू को इस तरह के बड़े पीसिस में कट कर लिया और इनको तेल में दो मिनिट के लिए हाइ फ्लेम पर फ्राई करने के बाद हम इसमें एट करेंगे साथ ही में हम इसमें एट कर देंगे फ्राई क्यूवी प्याज तो यहाँ पर हमने 700 ग्राम प्यास को तेल में गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लिया था अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें आधा ग्लास पानी एट करके इन मसालों को हम लो फ्लेम पर कुछ देर तक पकाएंगे और बीट-बीट में इसे चेक करते रहेंगे तो यहाँ पर हमने 20 मिनिट के लिए लो फ्लेम पर इन मसालों को अच्छे से पका लिया है अब हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे बिर्यानी को दम करने के लिए यह जो हमने मसाला बनाया है इसके आदी कौन्टिटी हम एक दूसरे बोल में निकाल लेंगे क्यूंकि हम बिर्यानी को दम करते वक्त मसाले और चावल की दो लेयर बना रहे हैं इसलिए मसाले की आदी क्वोंटिटी हम अलग निकाल लेंगे देखिए अभी हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और जो हमने मसाले की आधी कॉंटिटी रखी थी उसको इस तरह से बरतन में अच्छे से लेवल कर लेंगे और इस पर हम एट कर देंगे बोईल के हुए चावल की आधी कॉंटिटी चम्मच की मदद से स्पRED करते हुए इसका भी हम एक लेवल बना लेंगे तो यहां पर हमने मसालों की और बोईल के हुए चावल की एक एक लेयर बना ली है अब बाकी का जो हमने मसाला निकाला था उसे भी हम इसमें एड़ कर देंगे देखिए बिर्यानी को दम करने के लिए हम चावल और मसाले की दो लेयर बना रहे हैं अगर आप चाहें तो चावल और मसाले की सिर्फ एक लेयर भी बना सकते हैं देखिए चावल की दूसी लेयर एट करने से पहले हम इसमें एट कर देंगे थोड़ी सी फ्राई की उवी प्याज तो तक्रीबन दो टेबल स्पून जितनी हमने इसमें फ्राई की उवी प्याज एट की साथ ही में हम इसमें एट कर देंगे बारिक कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना तक्रीबन दो टेबल स्पून जितना हमने बारिक कटा हुआ हरा धन्या और पुदीना एड़ कर दिया और अब एड़ कर देंगे छोटी हरीमिच अब हम इसमें एड़ कर देंगे बूइल के हुवे चावल की कॉंटिटी जिसको हमने सेकंड लेयर के लिए बचा के रखा था चमस की मदद से इसे भी लेवल कर देंगे तक इसकी लेयर अच्छे से सेट हो जाए यह देखिए हमने यहाँ पर चावल और मसाले की दोनों लेयर अच्छे से से सेट कर ली है अब हम इसे गानिश करेंगे तो गानिशिंग के लिए हम इसमें एड़ कर देंगे फ्राई क्यूवी प्याज और एड़ करेंगे बारिक कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना और एड़ कर देंगे एक टी स्पुन येलो फूड कलर साथ ही में एड़ करेंगे एक टी स्पुन ग्रीन फूड कलर देखिए आप यहाँ पर अपनी पसंद का कोई भी फूड कलर एड़ कर सकते हैं और एट करेंगे 1 टेबल स्पून घी, देखिए इसे बढ़िया सा फ्लेवर देने के लिए आप 1 टेबल स्पून केसर वाला दूद भी एट कर सकते हैं अब हम बिर्यानी को दम करेंगे बिर्यानी को हम डाइडेक्ट चूले पर दम नहीं करेंगे नहीं तो मसाला नीचे लग जाएगा इसलिए हमने यहाँ पर तवा रखा है तवे पे हमने बिर्यानी वाले बर्तन को रख दिया अब 2 मिनिट तक इसे हाई फ्लेंप पर दम करेंगे और 2 मिनिट के बाद गेस की फ्लेंप को लो कर देंगे यह देखिए हमने लो फ्लेंप पर बिर्यानी को आधे घंटे के लिए अच्छे से दम कर लिया अब हम सव कर ले दे हैं हमारी इस मज़ेदार सी सोया वेज बिर्यानी को तो खाने के लिए तैयार है प्रोटीन और फ्लेवर से भरपूर वेज सोया बिर्यानी देखिए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो फेमिली और फेंस में जरूर से सेर कीजिएगा एक बात और आपसे कहना चाहूंगी के चिकन और मटन बिर्याने तो आपने बहुत खाई होगी इस हेल्दी टेस्टी लजीज बिर्याने को जरूर ट्राई कीजिए अगर आप इस एसीपी को अपने घर पर ट्राई कर रहे हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हमबल रिक्वेश्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं फिर मिलेंगे जाइका इंजिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई